अगर मैं आपसे पूछूं कि आपके परिवार के कुलदेवता कौन है तो क्या आपको इसका जवाब पता है? जी हाँ, कुलदेवता या फिर कुलदेवी, इस शब्द का जिक्र आप सभी ने कई बार कई जगहों पर सुना होगा, मगर आज की जनरेशन में ऐसी फैमिली है जिन्हें अपने कुलदेवता और देवी के बारे में पता ही नहीं है। नतीजन उन्हें कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे कि घर में लोगों का बार बार बीमार पड़ जाना, धन की कमी हो जाना वगैरह वगैरह। और इनमें से ज्यादातर केसेस में ऐसा होता है कि फैमिलीज गांव से निकलकर शहर में बस जाती है। इससे वह अपनी फैमिली रूट्स को खो देते हैं, जिस वजह से उन्हें अपने कुलदेवता और देवी से मिलने वाली पॉजिटिव एनर्जी रिसीव ही नहीं हो पाती है, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता है कि उनके कुलदेवता और देवी हैं कौन, तो वह आराधना किसकी करेंगे। विज्ञान भैरवी तंत्र में भगवान शिव ने पार्वती जी को बताया है कि सृष्टि में जीवित हर मनुष्य के पास गुरु होना चाहिए और असल में कुलदेवता और कुलदेवी ही परिवार के गुरु होते हैं, जो नेगेटिव शक्तियों से हमारी रक्षा करते हैं। अगर आप भी उन्हीं में से एक है जिन्हें अपने कुलदेवता और देवी के बारे में नहीं पता है, तो आप इस उपाय के जरिए अपने कुल देवता और देवी के बारे में जान सकते हैं। करना आपको इतना है कि शुक्ल पक्ष के मंगलवार की सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करके फिर एक साबुत सुपारी लें और उसे स्नान कराएं। इसके बाद एक लकड़ी के पाट को साफ कर उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। उसके बाद उस पर सुपारी स्थापित करके एकदम निष्पाप मन से प्रार्थना करें कि हे हमारे कुल गोत्र के देवता, आप कहाँ हो और कौन हो, इस बारे में मुझे पता नहीं है। इस वजह से मैं सुपारी में आपका आवाहन करता हूँ। ऐसा तीन बार बोलकर अपने मंदिर में सुपारी को स्थापित कर दें। आपको ध्यान रखना है कि आपकी प्रार्थना में कोमलता होनी चाहिए, आपके आवाहन में कुल देवी को पाने का नहीं होना चाहिए। अंत में रात्रि के वक्त आपने फिर से उस सुपारी से प्रार्थना करना है कि हे मेरे कुल देवता, मैं आपको पुकारता हूँ। इसके बाद वह सुपारी आपने अपने तकिए के नीचे रखकर सोना है। ऐसा आपने लगातार ग्यारह मंगलवार तक करना है। इस दौरान आपको स्वच्छ रहना है, साथ ही व्रत रखकर ब्रह्मचर्य अपनाना है। अगर आपने यह सब सही तरीके से किया तो आपकी कुलदेवी या फिर देवता सपने में आकर आपको खुद ही दर्शन देंगे। दर्शन देने के बाद आपने उनके नाम का एक घी का दिया जलाना है। बाकी के पॉजिटिव इफेक्ट्स आप सभी को खुद ही फील हो जाएंगे। आपको बता दूं कि हम भी पिछले 20 सालों से शहर में ही रह रहे थे। तब हमारी फैमिली गुरु ने कुछ ऐसा ही करके हमारी कुलदेवता से हमारी मुलाकात करवाई थी। आप भी इसको ट्राई जरूर कीजिए। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमें लाइक और शेयर करना ना भूलें। जल्द ही फिर मुलाकात होगी ऐसी ही एक और सच्ची जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।